हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन फेमिनिन आपके लिए आपके पार्टनर की करंट एनर्जी, आप कोई भी डिमेंशन में हो और आपको अभी कमिटमेंट का वेट था, आपको नहीं मिला, हो सकता है हाई डिमेंशन में भी हो, लेकिन अभी तक आपका पार्टनर जो अभी अवेकन था लेकिन कमिटमेंट नहीं दे पा रहा था, चाहे फैमिली मैटर हो सकता है या खुद के कोई ऐसे इशू हील होने रह गए थे जो नहीं हो पाए थे, तो फाइनली वो टाइम आ चुका है, आ रहा है, पोर्टल तक हो सकता है पूरी कंफर्मेशन के साथ कि आपके पर्सन आपको परमानेंट कमिटमेंट जो अभी तक शायद आपने जितनी भी मेहनत की, आपने हमेशा वेट किया आपके पर्सन के अवेकन होने का, वो कमिटमेंट का जो अभी तक आप सोचते थे कि वो आपको अब आपके बारे में बताए कि इतना ही ना वर्क करने के बाद आपको क्या रिजल्ट मिला। तो ये एक कमिटमेंट तो है, है लेकिन साथ में एक डिवाइन मैसेज भी है जो कि डिवाइन ने इंडिकेशन दे दिया है आप लोगों के लिए। पहले तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको भी अब फाइनली परमानेंट यूनियन के बाद चाहे हो चुका हो लेकिन कमिटमेंट रहता था जो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहे थे, रहते हैं आपके साथ या साथ में थे, कांटेक्ट में थे या नो कांटेक्ट में भी थे, कुछ भी आपके बीच में चल रहा था, क्योंकि परमानेंट यूनियन का मतलब साथ रहना नहीं होता, शादी नहीं होता। परमानेंट यूनियन हमेशा अनकंडीशनल लव में आना, एक दूसरे के लिए एक इंटरनली जो हम एक दूसरे को कमिटमेंट दे देते हैं कि ये चाहकर भी अब हम अलग नहीं होंगे, चाहे सिचुएशन हो, चाहे फैमिली हो, चाहे कुछ भी हो, दोनों बैलेंस करते हुए आगे ग्रोथ करते हैं, अपनी लाइफ के पर्पस की तरफ बढ़ा के लेके जाते हैं और हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ ही वो रहना पसंद करेंगे। थर्ड पार्टी चाहे कोई भी हो, उन्हें कोई मतलब नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपने वर्क पर वो दोनों फोकस करते हैं, आगे ग्रोथ करते हैं और लव फील करते हैं हमेशा। तो अभी जो भी जिनके अभी नहीं हुए हैं, जिनके साथ अभी एनर्जी इफेक्ट चल रहा था, जिनके बीच में अभी जो मैंने बताया था नाइट में या कल से आपको कुछ सिम्टम जो बॉडी पे फील हो रहे थे, कमिटमेंट तो मिलेगा आपको, लेकिन जो बीच में आपकी एक थर्ड पार्टी का रोल प्ले कर रहे थे उनके साथ क्रैशेस होने स्टार्ट हो गए हैं। अब उनकी रियलिटी, जो उनका रियल फेस था, जो कहीं ना कहीं आपके अगेंस्ट रहकर उन्होंने आपके खिलाफ बहुत सी बातें अपने आपके पार्टनर को बता के आप लोगों के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट की थी। चाहे वो कितना भी पॉजिटिव थे, चाहे उनकी शादी हुई है, नहीं हुई है, होने वाली है, नहीं हो होगी या कुछ भी मैटर हो सकता है, लेकिन आपके लिए कमिटमेंट रेडी है।
अब वो थर्ड पार्टी के साथ अगर वो रहेंगे तो सिर्फ कर्मा फेस करेंगे, आपके साथ वो इंटरनली अनकंडीशनल लव में आएँगे, आपको परमानेंट कमिटमेंट जिसका आप वेट कर रहे थे, चाहे मैरिड हो अनमैरिड हो से कोई मतलब नहीं है, एज गैप से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपके साथ जो उन्हें आप पूरी लाइफ आपने जितना भी एफर्ट आपने किया उसका रिजल्ट के तौर पे डिवाइन आपको गिफ्ट दे रहा है, आपको कमिटमेंट देगा। बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए। बड़े टाइम से आपने इसका वेट किया था, आपने पूरी जर्नी लगा दी इस कमिटमेंट के लिए, आपने पॉजिटिव होके काम किया, रिजल्ट आने का टाइम है। और आपको हो सकता है आपको रूट से रिलेटेड आपको आ, कुछ मैसेजेस मिल रहे हों, क्लिनजिंग चल रही है, साथ में आपको नज़र आ रहे हों कि आपको रूट की क्लिनजिंग चल रही है, आपके लेग में वाइब्रेशन हो सकती है, आपको मर्जिंग फील हो सकती है, आपको रूट से रिलेटेड जो भी सिम्टम होते हैं, ठीक है, कोई भी चीज़ें ऐसी जो आपको दिखाई सक सकती हैं कि आपकी क्लिनजिंग हो रही है आपकी बॉडी की, तो ये बहुत बड़ा साइन है कि आपको जो कल आपके साथ हुआ और आज क्लिनजिंग जो आपको नज़र आई होगी ड्रीम में द्वारा, या आपको रूट की क्लिनजिंग होते हुए नज़र आ रही हो, तो आप समझ जाइए ये आपको बहुत बड़ी न्यूज़ कमिटमेंट के साथ मिलने वाली है। आपके पार्टनर कभी भी आपको परमानेंट यूनियन का, तो परमानेंट क्या मतलब के लिए जो कमिटमेंट चाहिए था वो आपको मिल जाएगा। तो बहुत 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 कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बड़ा मेजर शिफ्ट जो आने वाला है, जो कि ट्वेंटी नाइन को भी हो सकता है, उसके बाद भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत बड़ा शिफ्ट है जो आपको मिलेगा, आपका कमिटमेंट मिलेगा जो अभी तक आपने नहीं सुना। तो आप इसको अब जब्त कर सकते हैं। आपके पर्सन को जो स्पेस दिया गया थोड़े टाइम के लिए, थर्ड पार्टी को लेट को, चाहे वो उनके साथ रहेगी लेकिन उनके साथ वो उस तरीके से फिजिकल वर्ल्ड में भी नहीं रहेंगे, ठीक है। रहन आप फिजिकल का मतलब समझे कि इंटीमेसी से रिलेटेड भी उनके रिलेशनशिप नहीं होंगे, वो उनके साथ सिर्फ कर्मा फेस करेंगे। उनके लाइफ में जितना मर्जी प्यार हो, जो भी था, प्रायोरिटी थी, वो सब ख़त्म। सिर्फ और सिर्फ आप नंबर वन पे आएँगे, आपके लिए सोचेंगे, आप ही के लिए जिएंगे, आप ही के लिए मरेंगे, आप ही के साथ बढ़ेंगे, आप ही के साथ कमिटमेंट, आप ही के साथ सारी लाइफ अनकंडीशनल लव, आप ही के साथ पर्पस, सब कुछ आपके लिए वो रेडी हो रहे हैं, हो चुके हैं। कमिटमेंट ऑन द वे है, हो सकता आ गया हो कई लोगों को, कई लोगों को आना बाकी है, लेकिन बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। अब आपको ना डरने की जरूरत है क्योंकि आपने भी डिवाइन को सरेंडर किया, आपके पार्टनर ने भी सरेंडर किया। अब दोनों को जो रिजल्ट का टाइम है वो बहुत पॉजिटिव आने की संभावना, कभी भी आपको आपका कमिटमेंट मिल सकता है जिसका वेट था। तो आप को जिसके साथ भी रेजोनेट हो वो कमेंट कर सकता है। और मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बड़ी शिफ्टिंग जो कि बहुत बड़ा मेजर शिफ्ट। और जिनके फाइव एट फाइव एट वाला मैंने बताया था मई में यूनियन होने, वो अभी से तैयारी शुरू कर दें।
आपके लिए भी यही शिफ्ट फिर से आएगा जो कमिटमेंट चाहते हो। आप लोगों के लिए भी तैयारी है, अगर आप स्टार्ट करते हैं इनर वर्क पॉजिटिव होके तो आपके भी हो सकता है। तो आपको अभी से मेहनत करनी ज़रूरी है। तो मई तक अगर चाहते हैं आपका परमानेंट यूनियन हो, उसके बाद का भी आपको कमेंट मिले तो आपको अभी से तैयारी करनी शुरू करनी पड़ेगी।